पिस्मिल्लाहिर्मानी रहीम, अस्सलाम वालेकूम और हमतलाहिव वबरकातु हूँ So friends, in this video, I'll share a traditional tomato chutney recipe with you all And friends, ये जो chutney है, ये आज कल YouTube पे काफी viral हो रही है And ये recipe currently trending पर है So friends, in this video, I'll share a traditional tomato chutney recipe with you all And friends, ये जो chutney है, ये आज कल यूटूब पे काफी viral हो रही है And इने हम कुछ इस तरीके से हाफ में कट कर लेंगे And then friends, फिर हमें हाँ पे एक पैन लेंगे And इसमें हम ओईल अट कर लेंगे Then guys, फिर हम ओईल को अच्छे तरीके से पैन में स्प्रेट कर लेंगे Then friends, फिर हम इसमें अपने टोमाटोज आड कर लेंगे कुछ इस तरीके से हम अपने टोमाटोर को प्लेस कर लेंगे And friends, मैं आपको बता दू ये जो रेसिपी है ये काफी इजी है and बहुत ही टेस्टी रेसिपी है चाहे तो इसमें लेमन जूस भी आड कर सकते हैं लेकिन अगर आपको टोमाटो जादा खटा है तो फिर लेमन आप स्किप भी कर सकते हैं And then friends, फिर हम इसमें थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे So friends, आप हम इसे ढग देंगे जिससे कि हमारे जो टोमाटो की स्किन है वो लूज हो जाए और हम उसे असानी से निकाल सके So friends, आप देख सकते हैं हमारे जो टोमाटो की स्किन्स है वो एकदम लूस हो चुके हैं अब हम इने एक एक करके निकाल लेंगे So friends, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमने इसके सारे स्किन्स निकाल लिये हैं अपने टोमाटो उसको एक बोल में ट्रांसफर कर लिया है अब हम इसमें रेड चिली पॉडर एड़ कर लेंगे And then friends, फिर हम इसमें टेस्ट अकॉर्णिक सॉल्ट एड़ कर लेंगे And then friends, फिर हम इसमें ग्रीन चिली लीज एड़ कर लेंगे Then friends, फिर हम इसमें चॉप्ट करेंडर लीवज एड़ कर लेंगे And then friends, फिर हम इसमें चॉप्ट अनियन एड़ कर लेंगे So friends, अब हम अपनी चटनी में तड़का डालेंगे इसके लिए यहाँ पर हमने एक पैल लिया है और इसमें ओईल एट कर लेंगे ओईल के थोड़ा हीट होने के बाद फिर हम इसमें जीरा एट कर लेंगे फिर हम इसमें कुछ गारलिक एट कर लेंगे फिर हम अपनी चटनी में तड़का डाल लेंगे और आप तड़के में ड्राइड रेड चिली भी आड़ कर सकते हैं अब हम अपने सारे इंग्रीडेंस को कुछ इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और टोमाटोस को भी मैश कर लेंगे पिर गारलिके। सो फ्रेंड्स हमारी इसपर टेस्टी चटनी की रेसिपी रेडी हो चुकी है बहुत ही टेस्टी रेसिपी है आप इसे घर पर एक बार जरूर ठ़ाए कीजिएगा फिकास अगर आप इसे एक बार खायेंगे आपका बार बार मन करेंगा अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लेस कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक करें और शेर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें फिर मिलते हैं ऐसी और भी टेस्टी, सिंपल और एजी रेसिपी इसके साथ थैंक्स पूर वचिंग अलाहाफिज